आई आएम रायपूर द्वारा आउजित दो दीवसी चिंतन शिवीर में शामिल होने के बाद मुखे मंत्री विश्ण देवसाय ने कहा कि प्रधानमाती नरेद मोधी का 2047 तक का विक्सित भारत बनाने का संकल्प है निश्चित रूप से उसमें 36 गड़ का भी सहयोग रहने मुझे पुरा विश्वास है कि विक्सित 36 गड़ के विजन के लिए ये दो दीवसी चिंतन शिवीर मिल का पत्तर साबित होगा मुखे मंत्री ने इस महत्रपुन आयोजन के लिए आई आई एम रायपूर का विश्चित आभाज अताया आई आई एम रायपूर में 36 मंत्री बंडल के समाने सद्यस्तों का दो दीवसीय चिंतन सिवीर का यहां पर आयोजन हुआ है और आयोजन आई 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 एम रायपूर ने किया है उनको सबसे पहले तो धन्यवाद और मानने परधान मंती जी की भी एक्छा थी किस तरह का चिंतन सिवीर मंत्री मंडल के समाने सद्यस्तों का हो और उसका आयोजन यहां पर हुआ है और इसमें दो दिन में कुल दस से बारा सत्र होंगे और सभी सत्र में अलग-अलग विश्यों पर व्याखान देने के लिए देश के विद्वान जन यहां पर आ रहे हैं पहला सत्र मित्यायों के चेर्मेन सुभी बुर्मनम जी का था और अभी चार सत्र हो चुके हैं आई-एम अहमदाबाद और धनबाद और कई जगस विद्वाजन आये हैं और उभीन विश्यों पर उनका व्याख्यान हो रहा है और निच्चित रूप से जो हमारे प्रधान रहने वाला है हम लोग भी विख्षी चत्रिशगड बनाएंगे और चत्रिशगड में सुभ्सासन इस्थापित करने के लिए और विकास की दिष्टिस से चत्रिशगड को बहुत आगे बढ़ाने के लिए ये दो दिवसे चिंतन सिविर एक मील का पत्थर सावित होगा ऐस मेरा पुरा बिस्वास है